सुहेल देव भारती समाज पार्टी के राश्टी अध्यक्ष उम्प्रकाश राजभर ने अपने गडबंधन से बगावत का खुला ऐलान कर दिया है बीते दिनों से ही अखिलेश पर बरस रहे राजभर ने साफ शब्दों में कहा है कि अमित्शा के फोन करने और समर्थर मांगने पर अब वो एंडिये के साथ आ गए है राजभर ने यह एलान ऐसे वक्त में किया है जिसके दो दिन पहले ही उनकी मुलायम सिंग यादव से मुलाकात हुई तो राजनीतिक जानकारों ने इसे समाजवादी पार्टी गडबंधन से उनकी नर्मी के संकेत के रूप में देखा लेकिन अब राजभर ने एलान किया है कि वो द्रौपदी मुर्मू के साथ है और राश्रुपती चुनाओ में अंडिये का समर्थन करेंगे राजभर ने ये भी कहा है कि इसके लिए उन्हें अमित्शाह का फोन आया था कभी अखिलेश यादव के साथ होने के वक्त जिन राजभर ने चल सन्यासी मंदिर में कहा था उन्हीं राजभर ने अब बीजेपी का समर्थन करके एक बड़ी बिसात खेल दी है राजभर की बगावत का कारण अखिलेश यादव का उनसे दूर होना है लेकिन राजभर अखिलेश से जादा अखिलेश के दोस्त से नाराज है जिस दोस्त का नाम राजभर ले रहे हैं उसका नाम उन्होंने इशारों में जिक्र के तौर पर अपने प्रेस कॉंफरेंस में भी कहा है राजभर ने कहा वो उदय के वीर है अखिलेश यादा से बगावत के सवाल पर राजबर ने कहा कि वो फिलाल समाजवादी पार्टी के गडबंधन से दूर नहीं है लेकिन जब पत्रकारों ने पूछा कि क्या आपने को निकाले जाने की इंतजार में हैं राजबर ने साफ शब्दों में कहे डाला हमको कौन निकालेगा किसकी आउकात है राजबर ने अपने प्रेस कांफरेंस में जिन उदैवीर सिंग का जिक्र किया है उन पर पहले भी अखिलेश के गडबंधन साथियों से दुर्वेहवार करने का आरोप लग चुका है उदैवीर सिंग पर पूर्व में महान दल के नेता केशव देव मौर ने आरोप लगाया था कि जब उन्होंने स्पी से गडबंधन थोड़ा तो उदैवीर ने वो गाड़ी वापस मंगा ली जो अखिलेश यादव ने उन्हें चुनाव के वक्त दी थी अब राजबर ने भी उदैवीर सिंग पर कई आरोप लगा कर नई बहस शुरू कर दी है ये बात तैं हैं कि जो अखिलेश यादव को पुर्वांचल के इलाकों में मजबूत करने का दावा कर रहे थे उन्हें तोड़ कर बीजेपी ने कुछ गेम तो जरूर प्लान किया है वही दूसरी ओर राश्पती चुनाव में ही राजबर जिस तरह अखिलेश से दूर हुए हैं ये समाजवादी पायटी के गटबंधन के लिए एक बड़ा जटका है NBT Online की रिपोर्ट